नमस्कार मैं नितिन माथुर लेक्चिलर कंप्यूटर साइंस गवर्मेंट प्रोटनी कोलेज यालोर आज हम डिसकस करेंगे सी लेंगे का बहुत ही महत्वपून टॉपिक इस पॉइंटर्स किस तरह से पॉइंटर्स काम करते हैं पॉइंटर का मेनिंग क्या है किस तरह से एड्रस को हैंडल किया जाता है सी लैंगवेज के अंदर यह इसलिए महत्वपून है बिकॉज अट बॉटम लाइन जो सिस्टम है या हार्डवेर है वो सारा जो वर्क है वो एड्रस के उपर करता है तो पॉइंटर्स को टॉपिक समझने समय समझ में आता है कि इंटरल हार्डवेर या सौफवेर जो हैं वो किस तरह से एड्रस को हैंडल करते हैं और किस तरह से एड्रस एक बहुत ही महत्वपून कड़ी है डेटा को एक्सेस करने के लिए या डेटा हैंडल करने के लिए तो हमें यह बहुत ही ध्यान से समझना होगा चलिए आगे बढ़ते हैं तो सबसे पहले देखते हैं कि address handling C में कैसे होती है अगर आपने starting में आप लोगों ने slides पर ध्यान दिया होगा जब मैंने initialis को शुरू किया था तो हमने देखा था console input output की unit के अंदर हमने देखा था scanf और जो था scanf के अंदर जब भी आप data store input लेते हैं तो variable के साथ special operator लगाते हैं that is called amperson वो amperson जो operator है वो उस variable का address प्रोवाइड करता है address ले चाहिए वहाँ पर because जब आप input लेते हैं keyboard से तो उस data को store कहां करना है तो data को store करने के लिए आपको क्या चाहिए address के requirement होती है and amperson जो operator है वो आपको address देता है variable का जहां पर जाके scanf उस input को store कर देता है वो address किसी memory location का होता है जहां पर जाके data आपका store होता है तो c के अंदर वो पहला मौका था या पहला जगह थी जहां पर हमने उस amperson operator को उस किया था अब देखते हैं every variable in memory location and every memory location has address defined which can be accessed using amperson operator which denote an address in memory हर एक variable every variable is a memory location हर वेरिबल के पास एक memory location होती है और हर location का अपना defined address होता है इसको हम amperson operator से access कर सकते हैं विच देनोट्स एन address in memory जो की memory में एक address को denote करता है consider the following example which prints the address of the variable defined इसको समझते हैं in to mean into where1 printf address of where1 variable percentage x slash & amperson where1 तो यहां पे जो percentage x जो है वो variable को hexadecimal format के अंदर प्रिंट करवाता है basically जो address होता है उसका कोई data type नहीं होता है जब भी हमने data type बात कि वो data का type है पर address का कोई type नहीं होता है तो address को हम hexadecimal के अंदर octal में या binary में या decimal में प्रिंट करवा सकते हैं तो यह हमने print करवाया है इसको hexadecimal के अंदर y using percentage x when the above code is compiled and executed it produce the following result जब यह उपर वाला code जब रन होता है तो इसका address result के आता है address of var1 variable is bff5a568 इस एक random address मैंने या लिखा है that is b555a यह हर machine पे जब भी इस program को आप जितनी बार run करेंगे यह address randomly बगल जाता है हमेशा fix नहीं रहता है पर कहने का मतलब यह है कि हर variable जो है बनाते हैं उसका अपना एक fix address होता है अब बात करते हैं pointers की अभी तक जो अभी आपने इतने यह डिसकस किये हैं उन सब के अंदर हम लोगों ने देखा था data कैसे store होता है data को कैसे store किया जा सकता है राइक बट अगर data के address को store करना है तो आप कैसे store करोगी तो अब data के address को store अभी वो तो data type थे data store करने की data type थे आपको पताना पड़ेगा उसमें especially कि उसमें आप data store कर रहे हो या फिर आप address store कर रहे हो data store करने के लिए आपको उस variable के साथ special operator लगाना है that is star इसको हम बोलते है asterisk operator ठीक है यह asterisk operator यह बताता है कि वो जो variable है वो एक simple variable नहीं है वो एक pointer variable है जो कि किसी variable के address को store कर रहा है c language a variable is used to store a value at a time but it is not store address of any variable or any data structure c language provide the facility to store address of any data structure called pointer तो variables के अंदर आप से data store कर सकते हैं किसी का address store नहीं कर सकते और किसी address आपको store करना है तो आपको pointer की जरुरत पड़ेगी तो जब भी कोई variable address को store करता है वो कहलाता है pointer a pointer is a variable whose value is address of another variable direct address of a memory location तो pointer एक variable है जिसमें किसी variable का address होता है जो कि किसी memory location का direct address होता है like any variable or a constant you must declare a pointer before using it to solve any variable address तो किसी भी variable की तहरे जब आपको उस किसी address को store करना है तो आपको उस pointer variable को declare करना पड़ेगा these variable can be type of integer character array function or any other pointer the size of pointer depend on the architecture pointer का जो data type है वो कुछ भी उसकता है integer character array जो भी हम जिस तरह का में pointer बनाना है उसका data हम यूज कर सकते हैं 32 bit के hardware के architecture पे इसको दो वाइट का space मिलता है जिसमें यह address को store कर सकता है अब pointer को declare कैसे करते हैं pointer को declaration का क्या तरीका है the general form of a pointer variable declaration is data type star where name तो data type क्या है here data type is the pointer base type it must be valid C data type and where name is the name of the pointer variable तो data type का मतलब है कि जो data type हम यूज कर रहे है integer character float double array हम बना रहे हैं किस तरह क्या बना रहे हैं वो data type यहां पर आएंगे जो भी C के अंदर valid data types है वो सारे ही आ सकते हैं उसके बाद star जो आप लिखते हैं तभी इसकी significance निकल के आती है और अब इस star नहीं लगाया था that is a simple variable तो जब star लगाता है that means it is a pointer variable और इसके बाद उस pointer variable का नाम देना है यहां नाम देने के जो rules हैं वो rules हमेशा variable के जो rules हैं जब हम variable बनाते हैं उसकी जो rules हम use करते हैं declare a pointer is the same asterisk use for multiplication जो multiply के लिए हम asterisk use करते हैं जो star use करते हैं वह star हमें यहां पर use करना है however in this statement the asterisk is being used to designate a variable as a pointer यहां पर asterisk लगाने का meaning ही यह है कि यह एक simple variable नहीं है यह एक pointer variable है take a look at the some of the valid pointer declaration it is star p it is a pointer to integer then double star double star dp pointer to a double double float star fp pointer to float char star ch pointer to a character that means इन सारे pointer variable को memory में 2-2 byte मिलेंगे यह data type के हसाब से नहीं बदलेंगे because इस pointer variable में हमें address को store कर रहा है तो address store करने के लिए हमें हमें उसको vary नहीं करना पड़ेगा अब सवाल यह उड़ता है कि जो हम आगे float character integer लिख रहे हैं फिर भी सब pointer variable को दो-दो byte मिल रहे हैं ऐसा क्यों इस लिए because इस pointer variable में data store नहीं करना है इस pointer variable में address store करना है अब वह address किसका होगा वह address जो आपने आगे data type लिखा है उस तरह के data का address होगा तो जब int star p लिखते हैं इसका मतलब pointer to integer का मतलब है कि p के पास जिसका address है वो एक integer value है double star dp लिखते हैं इसका मतलब dp एक ऐसा pointer है जिसके पास address है वो address किसी double number का है float star f पे लिखते हैं इसका मतलब float एक pointer variable जिसके पास जो address है वो address किसी float number का है समझ में आया तो इसका मतलब यह होगा कि जब जब पॉंटर डिकलाय कर रहे है किसी भी टाइप का उसको हमेशा दो बाइट मिलेंगे बस वो जो डेटाइप है वो यह बताता है कि उसके पास एड्रेस किसका है अगे लिखना है एक simple example देखें आप an example of using pointer to print the address and the value is given below अब आप देखें यहाँ एक number है 50 उसका address है FFF4 उस FFF4 को हमने एक pointer variable में store किया है चुकि pointer variable भी memory में जगे लेगा उसका भी कोई ना कोई एक address होगा जो पर लिखा हुआ है AAA3 तो जिसको भी memory में जगे मिलेगी उसका अपना एक address होगा as you can see in the above figure pointer variable store the address of a number variable that is FFF4 the value of number variable is 50 but the address of pointer variable is P is AAA3 by the help of star in direction operator we can print the value of pointer variable P अब देखिए फिर एक आगया यह इसको अब जहां बोल रहे है int number 50 int star p, int star p का मतलब है P is a pointer to integer यानि P के पास इसका address होगा वो एक integer value होगी p equal to ampersand number, p equal to ampersand number का मतलब है number जो variable है उसका जो address है वो आप P में copy कर दो then print of address of p variable is ampersand x slash n p तो अब यहां पे P जो है P की value को print करना है P की value का मतलब P में जो store address है उसको print करना है तो P के अंदर जो address store है वो किसी variable का address है right तो वो P की value गहलाती है तो यहां पे जो P के अंदर store है वो है FFF4 तो यहां क्या print होगा FFF4 then value of p variable is percentage d slash star p and now star p का मतलब है यहां इसको हम declare नहीं कर रहे है यहां P में P की अंदर जो address store है P की value है उसको आप address मान लो उस address पे जो data पड़ा है उस data को आपको print करना है इसका मतलब print करेगा 50 अब जब pointers की बात करते हैं तो pointers के अंदर हम दो तरह के operator यूज करते हैं एक तो है asterisk operator एक है amperson operator asterisk operator दो अपने रोल प्ले करता है एक तो उसके declaration में JavaScript declare कर रहे हैं जैसे हमने in star पे लिखा in star float लिखा राइट हमने उपर लिखा था उसमें काम करता है दूसरा जब आप उसकी pointer से उसकी value को print कराना चाहते हैं तब वह asterisk के तरह जब वह asterisk कामें लिया जाता है तो asterisk operator play two role in pointer aspects first asterisk operator is used to declare a pointer as follows तो पहला तो उसका role हो गया कि उसको pointer को declare करने काम में लेना है amperson operator is used to extract or provide the address of variable as follows amperson operator है किसी variable का क्या देगा address देगा second star play another role to extract value from the pointer variable as follows तो अब star जो है वो उस pointer variable में जो address है उस address पे जो value होगी उसको लेने के लिए काम में लिया जाएगा तो यहां पे इसको इंडाइक्शन operator भी बोलते हैं reference reference operator भी बोलते हैं अब आप pointer के साथ अपन क्या operation perform कर सकते हैं किये जा सकते हैं तो सबसे पहले pointer का assignment pointer को कैसे assign करेंगे तो pointer assignment is assign the address of variable to the right variable तो यहां पे assign का मतलब है कि pointer में आपको pointer में आप ptr float star b ptr equal to amperson a it is the right assignment करो a जो है वो एक integer variable है और ptr जो है वो pointer to integer है यह सही है लेकि amperson equal to b यह गलत है यह allow नहीं है because a is integer है और b जो है वो pointer है लेकिन float type का pointer है उसमें आप उसको copy नहीं कर सकते है वो एक error है you can assign the value of one pointer to another pointer एक एक pointer से दूसरे pointer में एक value assign कर सकते है like amperson a p1 और p2 equal to p1 तो p1 में जो store है जो add is store है वो p2 में चला जाएगा अब pointer पे आप क्या क्या अर्थमेटिक कर सकते हैं pointer पे हम कौन से arithmetic operator को operator को perform कर सकते हैं एक तो है addition एक है subtraction addition के अंदर यह है कि हम pointer के अंदर कुछ values को कुछ numbers को add कर सकते हैं तो जो pointer में जो आप add करोगे तो वो एक एक से add नहीं होगा उसका मतलब है कि वो next जो number होगा that is depend on the data type की आपने क्या data type प्रिया उसके साब से वो आगे जंप करेगा अगर आपने care लिया तो एक से जंप करेगा अगर integer लिया दो से जंप करेगा अगर float लिया तो charge जंप करेगा इस तरह से वो जंप करेगा तब next location पर पहुंचेगा दिखते हैं we can perform the increment on operator variable as follows int ar 300 200 star ptr ar p equal to ar and printf positive ar 0 star ptr plus star ptr plus अब आप यहां देखें तो AR जो है AR जो एक array का base address उसको अपने copy किया ptr के अंदर ptr जो है जो है इसको हमने print कराया print में देखिया AR 0 AR 0 का मतलब हो गया first value को print कराया then ptr plus plus ptr plus का मतलब है कि ptr में increment करो ptr में जब increment करोगी तो ptr में array का base address उसमें जो increment होगा तो next number जो होगा उसके address पे जाएगा उसके address पे जाएगा उसके address पे जाएगा और आपने start लगाया तो उस address पे जो value होगी उसको print करेगा इसका मतलब 200 प्रिंट करेगा 300 या number है 300 नंबर जहां जिस location पे store है उस location पे point करेगा फिर आपने start लगाया है तो वो उस value को print करेगा मतलब print क्या होगा 100 200 और 300 इस तरह से जब आप ptr में increment करते हैं तो वो जितना data type होता है उतने data type से increment होता है उसकी size increment होता है इसके बाद है हम दो pointer को subtract भी करा सकते हैं दो pointer में दो addresses हैं उन addresses को हम subtract करा सकते हैं इस example में अगर आप देखें तो दो pointer variable है ptr1, ptr2 और एक array है arr5 ptr1 में मैंने address डाला है first number का arr0 का address और ptr2 में डाला है arr4 का address फिर मैंने लिखा है ptr2- ptr1 तो जब मैंने यह लिखा एक address में दूर्स address घटाया तो जब address घटाते हैं तो address तो आपने घटा दिया लेकिन वह address वह pointer किस तरह के डिरा को point कर रहा है तो वह पहले तो क्या होगा ptr2 मैं ptr2 होगा तो मतलब address घटेंगे और divide by जितना data type की size होगी उतना ही आहेगा यानि दो जब pointer को आप subtract करते हैं तो उनके बीच पे जितने number of elements हैं उन elements की value आती है दो pointer के बीच में जो gap आता है वह number of elements होता है कि उन pointer के बीच में कितने number of elements आ सकते हैं फिर दो number को हम compare भी करा सकते हैं जैसे यहां पर कराया गया है कि ptr1 में ARR 0 डाल दिया ptr2 में ARR 4 डाल दिया फिर ptr1 less than ptr2 तो ptr1 जो है वो का address कम होगा ptr2 से obvious है because increment location जो हैं बढ़ती होंगी तो ptr1 का address है ptr2 से कम होगा तो इस तरह से भी आप address में comparison करा सकते हैं थैंक्स पर पाइंस लिस्निंग दन्यवाद